Namashkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का Video हमारा street light के Wiring के बारे में। दोस्तों, ये जो आप street light देख रहे हैं, इसका कंट्रोलिंग हम एक photocell के द्वारा करेंगे, ठीक है। साथ साथ में हम एक auto manual Switch का भी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा street light है, इसको पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ पर हम एक एमसीबी, एक आरसीसीबी और एक contactor का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए, ये जो हमारा एमसीबी है, इसके इनकमिंग टर्मिनल पे हम न्यूट्रल सप्लाई और आर वाई बी तीनों फेज़ को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो एमसीबी है, उसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके हम आरसीसीबी को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये जो हमारा आरसीसीबी है, उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम केवल आर वाई बी फेज़ को लेके जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम न्यूट्रल सप्लाई को लेके नहीं जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो contactor था, इसके एल वन, एल टू और एल थ्री टर्मिनल पे हमने फेज सप्लाई को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब जो हमारा फेज सप्लाई है, उसको हमें इक्वली डिवाइड करना है इन सभी इलेक्ट्रिक पोल पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल के लिए तीन street light ले लिए हैं, ठीक है। तो इन तीनों street light के लिए हम एक एक फेज सप्लाई को दे देंगे, ठीक है। तो पहले street light को आर फेज दे दिया, दूसरे को वाई फेज दे देंगे और तीसरे को बी फेज दे देंगे, ठीक है। अब इन तीनों street light को न्यूट्रल सप्लाई भी देना है। न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा street light है उनको हम न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमने इन तीनों इलेक्ट्रिक पोल को फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया हमारा पावर Wiring, ठीक है। अब यदि हमें इस contactor को चालू और बंद करना है तो उसके लिए हम यहाँ पे कंट्रोल circuit को बनाएंगे, ठीक है। ये जो हमारा street light है, इसको कंट्रोलिंग करने के लिए हम एक photocell का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा photocell होता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों, जो हमारा कंट्रोलिंग किया जाएगा उसको इनकमिंग पावर सप्लाई के लिए हम यहाँ पर एक एमसीबी का उपयोग करेंगे। ये हमारा कंट्रोल एमसीबी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, यहाँ पर हमें एक auto manual Switch का भी इस्तेमाल करना है, तो यहाँ पे हम एक सेलेक्टर switch का उपयोग करेंगे। ये जो हमारा सेलेक्टर switch है, इसका उपयोग करने से एक बेनिफिट ये होगा, यदि हमें street light को photocell के द्वारा ऑन करना है तो हम इसको ऑटो में सेलेक्ट कर देंगे, और यदि हमें मैनुअली ऑन करना है यानी कि किसी भी टाइम ऑन कर देना है तो हम इस सेलेक्टर switch का मैनुअल पोजीशन का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए दोस्तों, अब हमें इसका कंट्रोलिंग करना है, तो कंट्रोलिंग करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले ये जो हमारा कंट्रोल एमसीबी है इसको हम फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दे देते हैं। यहाँ पे जो हमारा कंट्रोलिंग होगा वो फेज और न्यूट्रल के द्वारा होगा। तो यहाँ पर हमने फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब जो एमसीबी है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम फेस वायर को कनेक्ट करके जो हमारा सेलेक्टर switch है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा सेलेक्टर switch है इसको हम ऑटो पोजीशन पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और ऑटो पोजीशन पे सेलेक्ट करने के बाद हम मल्टीमीटर के द्वारा कंटिन्यूटी करेंगे। कहाँ कहाँ कंटिन्यूटी करेंगे दोस्तों देख लीजिए, ये जो हमने वायर कनेक्ट किए हैं उस टर्मिनल से लेकर दूसरे टर्मिनल पे कंटिन्यूटी करेंगे, यानी कि यहाँ पे चार टर्मिनल दिख रहा है, इन सभी टर्मिनल पे हम एक कंटिन्यूटी टेस्ट करेंगे, ठीक है। अब जिस टर्मिनल पे इसके द्वारा कंटिन्यूटी आती है उस टर्मिनल से हम एक वायर को कनेक्ट करके क्या करेंगे, ये जो हमारा photocell है उसके ब्लैक वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। दोस्तों याद रखना, ये जो हमारा ब्लैक वायर है वो इनकमिंग पावर सप्लाई के लिए होता है, ठीक है। और जो वाइट वायर होती है वो न्यूट्रल सप्लाई के लिए होता है, ठीक है। और रेड वायर हमारा आउटगोइंग पावर सप्लाई के लिए होता है, ठीक है दोस्तों।
अब देखिए यहाँ पर हमने photocell को फेज सप्लाई दे दी है। अब इसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा photocell का वाइट वायर है उस वाइट वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये हमारा वाइट वायर है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आपको अच्छे से दिख नहीं रहा तो मैं इसको जूम कर देता हूँ। देखिए ये हमारा वाइट वायर है, ठीक है। इस वायर के साथ हमने न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब हमें क्या करना है कि ये जो हमारा photocell है उसका जो रेड वायर है ये आउटगोइंग पावर सप्लाई के लिए होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो contactor है उसके ए वन टर्मिनल पे फेज सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यानी कि हमारा जो photocell था उसका आउटगोइंग पावर सप्लाई को हमने सीधे ही contactor के ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इस contactor को photocell को द्वारा ऑन करने के लिए सर्किट को बना दिया, ठीक है। अब यदि हमें इसको मैनुअली ऑन करना है, यानी कि इस सिलेक्टर स्विच को मैनुअल पोजीशन पे करने पे ये जो हमारा contactor है वो ऑन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए भी सर्किट हम बना देते हैं। तो इसके लिए देखिए दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके दूसरे टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो टर्मिनल है उस टर्मिनल को हमें कंटिन्यूटी करना है। कैसे कंटिन्यूटी करेंगे दोस्तों, देख लीजिए। ये जो हमारा सिलेक्टर स्विच है उसको हम मैनुअल पोजीशन पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब जो हमने वायर को लूप किए हैं, ठीक है, उस टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल पे कंटिन्यूटी करेंगे, ठीक है। जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगा मैनुअल पोजीशन में डालने के बाद, ठीक है, सिलेक्टर स्विच जो था उसको मैनुअल पोजीशन पे डालने के बाद जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगी उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। जिससे क्या होगा, यदि हम सिलेक्टर स्विच को मैनुअल में सेलेक्ट करेंगे तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए contactor के ए वन टर्मिनल पे चल जाएगी और हमारा contactor ऑन हो जाएगी। तो यहाँ पे जो हमारा contactor था उसको हमने फेज सप्लाई कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब हमें इससे न्यूट्रल सप्लाई देना है, तो न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसके ए टू टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से हम photocell का उपयोग करके street light Wiring करते हैं, ठीक है दोस्तों। I hope कि आपको ये Video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये Video पसंद आए तो प्लीज़ इस Video पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपको किसी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।